इंडियन रेसिपीज को डिलीशिस बनाने में इंडियन मसालों का बहुत बड़ा हाथ है। इंडियन मसालों को रोस्ट करते हुए फ्लेम हमेशा हमने लो ही रखना है। इंडियन मसालों करने में प्रॉब्लम ना आए। आप चाहें तो इन धूप में भी सुखा सकते हैं। एक पूरा दिनिंग को धूप लगवाने के बाद इसको ग्राइंड करें तो मसाला प्रॉपर ग्राइंड हो जाता है। तो अब एक बोल में मैंने इन तीनों चीज़ों को निकाल लिया है जो की रोस्ट हो चुकी हैं। इसके बाद पैन में मैंने 10-12 बड़ी इलाइची, 10-12 छोटी इलाइची, साथी लॉंग लिये हैं 10-12, जावित्री लिये हैं 2 पीसीज और साथी 5-6 टुकड़े लिये हैं दाल चीनी के एक जैफल, काली मिर्च ली है, एक चमच और साथी डाला है 23 पत्ता। इन सब चीज़ों को भी हम 1-1.5 मिनट तक ही रोस्ट करेंगे, कोई भी मसाला बनाने के लिए उसकी क्वांटिटी आप कम या जादा कर सकते हैं अपनी र्क्वायर्मेंट के हिसाब से, लेकिन मैं आपको यही ड्वाइस करूँगी कि मसाला जब भी बनाए, थोड़ी क्व खतम हो जाए, कि बार-बार खोलने और यूज़ करने से इनका अरोमा धीरे-धीरे खतम होने लगता है, आप चाहें तो इन सबी चीज़ों को एक साथ भी रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन अलग-अलग रोस्ट करने से यह अच्छे से रोस्ट हो जाती है, क्योंकि कोई मसाला ज होने की वज़ा से ग्राइंडर को भी कोई हाम ना हो, लीजिए हमारा गरम मसाला तो तयार हो गया है, अब इसे किसी ड्राइ कंटेनर में निकालेंगे, लेकिन ध्यान रहे यह कंटेनर आपका एर टाइट कंटेनर होना चाहिए, नहीं तो मॉइस्चिर की वज़ा से आपका मसाला खराब भी हो सकता है, और इसे यूज़ करने के लिए हमेशा ड्राइ स्पून का ही इस्तिमाल करें, मैं मसाला हमेशा थोड़ी कौंटेटी में बनाती हूँ और इन्हें स्टोर करने के लिए इसी तरह के छोटे कंटेनर का इस्तिमाल करती हूँ, कौन से कंटेनर में क जिर्फ आपे के लिए असान होता है बलकि कोई भी अंजान आदमी भी आपके किचन में इजीली काम कर सकता है। लेकिन मसाला रेस्पी है जिसके बारे में बहुत बार पूचा गया चाय मसाला। इसे बनाने के लिए साथ से आठ स्टिक्स लिए हैं मैंने दाल चीनी की और साथी 30 से 40 लिए हैं मैंने छोटी इलाइची इन दोनों चीज़ों को मैं रोस्ट करूँगी वो भी 1-5 मिनट लो फ्लेम पे इन दोनों चीज़ों को रोस्ट करने के बाद मैंने ग्राइंडर जार म मैंने सॉंफ डाली है अब इसे भी 1-1,5 मिनट तक मैं रोस्ट करूँगी कुछ लोग ब्लैक पर यानि की काली मिर्च के दानों का भी इस्तेमाल करते हैं चाय में लेकिन हम लोग नहीं लेते हैं तो इसलिए मैंने नहीं डाला है अगर आप डालना चाहें तो इसी टाइम पे आप सॉंफ के साथ उसे भी रोस्ट कर सकते हैं और अब इसे भी मैं ग्रीन अलाइची और दाल चीनी के साथ ग्राइंडर जार में ही डाल दूँगी और उसके बाद में डालती हूं चाहें में रोस पेटल्स आप चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं अगर आप मसाला बना रहे हैं तो बे reveals करके इसी के साथ ग्राइंड कर लें चाहें मे रोस पेटल्स का यूज इसके टेस्ट को तो बढ़ाता ही है और साथ ही digestive system में good bacteria की growth को भी increase करता है और ये एक herbal remedy की तरह काम करता है जिससे urinary infection, constipation या diarrhea जैसी problems cure हो जाती है इसी तरह से अगर आपके घर में तुलसी का पौदा है तो दो-चार पत्ते तुलसी के तोड़ के लाएं और वो भी चाई में डाल दें आप चाहें तो उनको सुखा कर इसका powder बनाके इस मसाला में भी add कर सकते हैं कोई जानता है कि तुलसी भी एक medicine की तरह ही काम करती है viral fever हो या फिर आपको खांसी हो जुकाम हो तो बेस्ट होता है कि जब आप चाई पीते हैं तो तुलसी के दो-चार पत्ते उसमें आड़ कर लें और एक छोटा चमच डाल रही हूँ मैं अद्रक का powder यानि की saunt का powder आप चाहें तो इस पार्ट को skip कर सकते हैं क्योंकि आज कल विंटर में हम अद्रक वैसे भी चाई में कूट कर डालते हैं उसका भी टेस्ट काफी अच्छा आता है लीजिए चाई मसाला भी तेयार हो गया है मैंने आपके साथ चाई मसाला की वही रेस्पी शेयर की है जो हम लोग यूज करते हैं कुछ लोग इसमें क्लोव यानि की लॉंग भी डालते हैं ब्लाक पेपर डालते हैं आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं और बस अब लगा देंगे इस पे चाई मसाला की स्लिप एक बार ये मसाला ट्राय जूर कीजेगा आई होप आप डिस्पॉइंट नहीं होंगे नेक्स्ट रेस्पी है चना मसाला जिसे हम पंजाबी में छोले मसाला भी कहते हैं इसे बिनाने के लिए पैन में सबसे पहले वान फॉर्ट कप साबुद धनिया वान फॉर्ट कप जीरा दस से पंदरा लॉंग लिये हैं दस से बारा बड़ी इलाइची कुछ दाने लिये हैं ब्लैक पपर यानी काली मिलच के दो लिये हैं जावित्री के पीसिस एक जैफल और साथी चार से पांच लिये हैं सिनेमन स्टेक यानी की दाल चीनी अब इन सब चीजों को वही हम एक से तेज़ मिनट तक लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे इंग्रीडियंट्स वही होते हैं लेकिन हर मसाले में थोड़ा बहुत फेर बदल होता है धनिया और जीरा हर मसाले की शान है आगे की चीजों को रोस्ट करने से पहले इन सभी को हम पहले एक बॉल में निकाल देंगे अब उसी पैन में कुछ तेज पता लिये हैं और साथी लिए है सूखी साबुत लाल मिर्च इनको भी हम एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे चना मसाला पाउडर की जो मैं रेस्पी आपके साथ भी शेयर कर रहे हूं वह बहुत ही बेस्ट रेसिपी है आप इसे स्पाइसी पनाना चाहें तो आप इसमें सूखी हुई लाल मिर्च और एड़ कर सकते हैं इस मसाला को बना के एक बार यूज करने के बाद आप मार्केट से चाना मसाला कभी बाई नह नहीं करना है इनको जैसे ही वो हलके से क्रेकर होने लगें तो आप इनको निकाल लें इसके बाद हम इनमें कुछ डाय इंगिनेट्स डालेंगे और ग्राइन करके इसका पाउडर बना लेंगे नेक्स्ट रेसिपी है चिकन मसाला इसके लिए पैन में सबसे पहले लिया है 1 3rd कप के अराउंड खस-खस खस-खस को हम बिल्कुल लाइट ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे और इसे एक बोल में निकाल के साइट कर देंगे और एक पैन में डालेंगे 1 4th कप के अराउंड साबुद धनिया साबुद जीरा थोड़े से लॉंग डाले है थोड़ी सी काली मिर्च के दाने बड़ी इल लाल मिर्च और कसूरी मेथी को रोस्ट करना इन दोनों चीज़ों को हम एक साथ 1-5 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे मसाला थोड़ा स्पाइसी होता है इसलिए हमने लाल मिर्च का इस्तिमाल इसमें जादा किया है उसके बाद मैंने एक चमच डाला ह इसमें जिंजर पाउडर और इसके बाद बारी आती है इसे ग्राइन करके पाउडर बनाने की क्योंकि मुझे वीडियो बनाने थी तो सारे मसाले मैंने आज एक साथ बनाए है तो मेरा किचन तो क्या आज मेरा पूरा घर खुश्बू के साथ महक रहा है तकरीबन तकरीबन हर तरह के मसाले की खुश्व मेरे पूरे घर में इस वक्त फैल चुकी है और यही रीजन है कि खाने में इंका इस्तेमाल हमारी भूख और बढ़ा देता है फिफ्ट एंड लास्ट रेसिपी है सांबर मसाला इसके लिए पैन में डाले हैं दो टेबल स्पून चना दाल, दो टेबल स्पून उड़त की दाल और दो ही टेबल स्पून तूर यानि की अरहर की दाल तीनों दालों को लो से मीडियम फ्लिम तक हम दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे दालें रोस्ट हो जाएं तो उसके बाद इन्हें निकाल देंगे एक बोल में उसके बाद उसी पैन में 1 टेबल स्पून मेथी सीड्स लेंगे उसे भी 1.5 मिनट तक रोस्ट करेंगे और उसी बोल में डाल देंगे फिर से उसी पैन में हम डालेंगे 1 फोर्थ कप साबुत धन्या और 1 फोर्थ कप जीरा दोनों चीजों को अच्छे से रोस्ट करेंगे हर मसाले को हमने बहुत ही कम टाइम के लिए और low to medium flame ही रोस्ट करना है ध्यान रहे कि हाई flame पे रोस्ट ना करें कोई मसाला जल ना जाए उसके बाद पैन में लिया है एक चमच mustard seed यानी की सरसों के दाने और दो चमच लिए हैं black pepper यानी काली मिर्च के दाने और साथ ही डाली है कुछ सूखी लाल मिर्च रोस्ट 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 और डाल दें उसी बोल में और उसके बाद उसी पैन में डालेंगे कुछ कड़ी पत्ता आपके पास fresh पड़े हैं तो वो भी चलेंगे उनको भी roast कर सकते हैं या फिर आपके पास dry किये हुए क पत्ता पड़े हैं तो वो भी आप यूज कर सकते हैं तब चीजों को एक बोल में डालने के बाद डालेंगे एक छोटा चमज हींग और एक चमज जालेंगे हल्दी का इन सब को मिक्स करके ग्राइंड करनेंगे और सामर मसाला रडी हो जाएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजेगा मिलती हो आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ तिल देन बाई टेक कियर और स्टे हल्दी